प्रुथ्वीनी चायमा चुपायलो रहशे चंद्र ग्रहान एक गोडिय घटनाचे जयरे प्रुथ्वी सूर्य और चंद्र नी सीधी रेखावच्छे आवेशे तेनी कारणी प्रुथ्वीनो पड़ चायू चंद्र नी सपाटी उपर पड़ेशे औनी चंद्र नो ते भाग दिखातो नथी चंद्र ग्रहान पून चंद्र एटले के पूनम दर्म्यान ज़ थाई शे चंद्र ग्रहान अड़ार सप्टेंबर ना रोज दिखा शे जे हार्वेस्ट मून अथवा सुपर मून हशे आ एटला माटे चे कारण के ते उत्तरिय गोलार्ध ना पान खर सम प्रकाशी अनी सौथी नजिक हशे सम प्रकाशी वर्ष मां बेवार थाई चे आ समय दर्म्यान सूर्या विशुव व्रुत्त नी उपर होई चे जिनकारणी दिवस अनी रात समान लंबाई ना होई चे तो उत्तरिय गोलार्ध मां विशुव व्रुत्ती 22-23 सप्टेंबर थाई चे ज्यारे सूर्या तेना दक्षन मां आकाशी विशुव व्रुत्त ने पार करे चे दक्षन गोलार्ध मां विशुव व्रुत्ती 20 अत्वा एक विसमार चे थाई चे ज्यारे सूर्या आकाशी विशुव व्रुत्त नी उत्तरे खाउश दे चे अ समयनी रुतुमां परिवर्तन पन शरू थाई चे आका खगोडिया घटनाची जी अढ़ार सप्टेंबर सवारेच अग्यार वागे शरू थाशे अत्वक का दर्म्यान चंद्रनी सपाटी उपर एक ज्यांखो पड़ चायो देखाशे परिंतु ते नरी आखे जोई शकाशे नहीं जोगे ते ओनलाइन जोई शकाई छे ते नासाना सोशेल मेडिया प्लाइटफोर्म उपर प्रसारित थाशे घटना समय सूरिय प्रुथवी न चंद्र कई दिशामा स्थिती शे तेना आधारे चंद्र ग्रहन ना त्रन प्रकार होई छे फूल चंद्र ग्रहन एटले के प्रुथवी नो पड़ छायो चंद्र नी समग्र सपाटी उपर पड़े छे निते स्तंपून पणी अद्राश्य थाई जाय शे आंशिक चंद्रक्रहाण क्यों जेमा आंशिक चंद्रक्रहाण दर्म्यान चंद्रनों एक भाग ज प्रुथवी नी छाया हेटल आवेचे जेना थी उलागे छेके जाने चंद्रनों कोई भाग कपाई गयो होई एसी वाई उप छाया चंदर ग्रहाण इलेके पैनम्ब्रल चंदर ग्रहाण आदरम्यान प्रुथवीना पड़ छायानो आचो उबाही अभाग चंदर नी सपाटी उपर पड़ेशे आप्रकार्नु ग्रहाण अन्य बै ग्रहाण जेवू प्रभावक नथी आनि तैने जुवामा मुश्किली बड़ी शकिछे